कल रविवार को जिले भर में बखर सक्रान्ती का पर्व मनाया जाएगा इसका पुन्य काल तो आज की रात से रविवार की सुभा तक रहेगा लेकिन डुब की शर्दालू दिन भर लगा सकेंगे जिले में कहीं जगा मेले भी लगेंगे एतिहासिक श्री राम लिला से विमान में सवार होकर भगवाईन श्री राम चरन तिर्थ घाट पहुंच कर गंगा पूजिन करेंगे सक्रान्ती का परवर लेने के लिए आज शाम से ही क्रामी नंचलों से शर्दालों का आना शिरू हो जाएगा जो रात में मंदिरों पर भजन किर्टन करेंगे और पुन्ने काल शिरू होते ही रहम में मुरत में सनान करेंगे बेत्वा के बडवाला घाट चरन तिर्थ घाट पर सबसे अधिक शर्दालों डूपकी लगाने पहुंचेंगे लेकिन देखा जाए तो घाट उपर महलाओ के लिए कपड़ा चेंज करने के लिए कोई पुकता इंतजाम नहीं किये गए जिसे की महलाएं कपड़ा चेंज कर सके इसके अलावा त्रिवेनी घाट पर महल घाट बहरा घाट और बाबा घाट राम घाट पर भी डूब की लगाने शरदालू जाएंगे जिले के दूर स्थाल अंचलों से भी बड़ी संख्या में शरदालू डूब की लगाने पहुंच और कल मकर सक्रांती का सबसे बड़ा तेवार है और यहां हज्जारों की संक्या में लोग डुपकी इसनान करने आएंगे लेकिन प्रसासन की ओर से यहां कोई फुक्ता इंतिजामात नहीं है सदालों महिलाओं के लिए कपले चेंजिंग जैसी और टेंट जैसी कोई विवस्ता नजर नहीं आती है वहम प्रकास जोसी बिदी सा जी मेरा नाम है संजीब तिवारी मैं बड़वाला घांट चमतकारी हनुमान मंदिर का पुजारी ह। कल मकर शकरानती है यहां पर हजारों की संक्या में महलाओं आती हैं महलागांट हैं यहां पर प्रिशासन से निवेदन करते हैं हम लोग कि यहां पर टेंट या मात्र सक्तिन को कपड़ा चेंज करने के लिए विवस्ता भी नहीं है रखे हैं एक दो डिब्बा मगर वे टूटे हुए हैं उसमें उप्योग नहीं होता तो प्रिशासन से अंडोध करते हैं कि यहां पर कपड़े चेंज करने के लिए विवस्ता की जाए और हजारों की संक्या में आपर मात्र सक्तिन आती हैं तो उनको भी विवस्ता की जाए साब सपाई की जाए कई न कई हमारी समीतियां लगी रहती हैं या पर सपाई के लिए मगर बातरी के सपाई हो नहीं रही जो होना चाहिए इसलिए प्रिशासन इबन नंगर पालकास है मैं नमेदन करता हूं मकर सक्रांती के उपलक्ष में बढ़वाले घाट पर साब जाया जाए अगनी जलाई जाए जो की बहुत सोवे ठंड में मातर सकती हैं आती है तो नहां करके अपने हाथ सेंक लें ए मैं